रांची के सर्णा टोली हत्मा में केंद्रिय सर्णा समीती की बैठक हुई जिसमें करम महापर्फ पुली कर चर्चा की गई 29 अगस्त को करम पर्फ मनाया जाएगा केंद्रिय सर्णा समीती के अध्यक्ष बबलू मुंडा ने बताया कि करम पुजा के दौरान अनावशक रूप से भीड़भार नहीं लगाया जाएगा मास्क और सुशल डिस्टेंसिंग का पालन होगा उन्होंने युवाओं से कोरोना गाइडलाइन पालन करनी की अपील की बबलू मुंडा ने सर्कार से करम पर्फ पर तीन दिनों की छुट्टी देनी के मांग की सब्रंग समचार के लिए राची सहजे कुमार की रपोर्ट